नमस्ते, स्वागत है आप सबको श्री कृष्ण जी की नगरी Dwarka में, जहां पर प्रभु श्री कृष्ण ने अपने जीवन के सौ साल बिताए थे। भारत देश के चार पवित्र धामों में से एक धाम Dwarka, जो कि गुजरात के सौराष्ट्र में अरब सागर और गोमती नदी के संगम में बसा हुआ एक शहर, जिसको भगवान श्री कृष्ण जी ने स्वयं बनवाया था। महाभारत के अनुसार जरासंध ने बार बार मथुरा पर आक्रमण करके उसे पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया। उसके बाद स्वयं श्री कृष्ण जी ने पश्चिम दिशा में यानी कि यहाँ पर सोने की Dwarka बनाए थे और वो द्वारकाधीश के रूप में अपने प्रजा के साथ यहाँ पर रहते थे। और इसी पवित्र Dwarka की भूमि पर बारह ज्योतिर्लिंगों में से सातवां ज्योतिर्लिंग यानी कि नागेश्वर ज्योतिर्लिंग स्थित है। और उसके साथ और भी बहुत सारे टूरिस्ट प्लेस यहाँ पर स्थित है, जो कि मैं वीडियो के दौरान आपके साथ शेयर करूँगी। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं Dwarka Dham कैसे पहुँचे। Dwarka पहुँचने के लिए जो सबसे नज़दीक रेलवे स्टेशन है वो है Dwarka रेलवे स्टेशन। मंदिर में दर्शन करने से पहले सभी भक्तगण प्रथा के अनुसार गोमती नदी में स्नान करके मंदिर के मुख्य प्रवेश द्वार से होते हुए मुख्य मंदिर के ओर बढ़ते हैं, जहां पर श्री कृष्ण जी द्वारकाधीश के रूप में विराजित है। और मंदिर के अंदर द्वारकाधीश रुक्मिणी जी को छोड़ के बाकी सभी परिवारों के साथ विराजमान हैं। यहाँ पर कुल छप्पन सीढ़ियाँ मौजूद है और ये स्वर्ग प्रवेश द्वार के नाम से जाना जाता है। कुछ लोग यहाँ से भी प्रवेश करते हैं, लेकिन आप यहाँ से बाहर निकल सकते हैं। मंदिर में पांच बार आरती होती है और मंदिर का झंडा को भक्तों के द्वारा दिन में छह बार बदला जाता है। मंदिर के अंदर मोबाइल, पर्स तथा स्मार्ट वॉच जितना सारे इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें हैं वो सब अलाउ नहीं है। जूता और लगेज रखने के लिए यहाँ पर जगह मौजूद है, जहाँ पर आप लकर में रख के फिर मंदिर के अंदर जा सकते हैं। ये जो विजुअल आप देख रहे हैं मंदिर का, ये रात के समय का है। हम रात को भी गए थे एक बार और सुबह भी गए थे। तो सुबह हम लोग सुबह के छः बजे गए थे, तो हमने दर्शन साढ़े छः बजे जब मंदिर खुला उसके बाद ही हम लोगों ने दर्शन किया। दर्शन करने के लिए आपको दो से तीन घंटा लग जाएगा।
मंदिर सुबह के साढ़े छः बजे से दोपहर के एक बजे तक खुला रहता है और उसके बाद एक बजे से पाँच बजे तक बंद रहता है। फिर पाँच बजे से रात के साढ़े नौ बजे तक खुला रहता है। आप उसके अंदर दर्शन कर सकते हैं। तथा बीच-बीच में जब पंद्रह बीस मिनट के लिए भोग लगता है तभी दर्शन बंद कर दिया जाता है। द्वारकाधीश मंदिर के बाहर gomati Ghat है, जहाँ पर आपको गोमती नदी दिखाई दे रहा होगा। ये रात का समय है तो थोड़ा अंधेरा आपको नजर आएगा। गोमती नदी गंगा नदी की सहायक नदी है, जो कि नेपाल के हिमालय पर्वत से निकलते हुए भारत के कई राज्यों से होते हुए गुजरात की अरब सागर में मिल जाती है। और द्वारकाधीश के दर्शन करने के बाद हम लोग आके पहुंच गए हैं रुक्मिणी माता के मंदिर में, जो कि द्वारकाधीश मंदिर से ढाई किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। स्वयं श्री कृष्ण जी और माता रुक्मिणी जी दुर्वासा ऋषि को रथ में बिठाकर Dwarka की तरफ लेके जा रहे थे, तो इसी जगह पर रुक्मिणी माता को प्यास लगी और स्वयं श्री कृष्ण जी ने यहाँ पर पानी को प्रकट किया, लेकिन बिना दुर्वासा ऋषि को पूछे रुक्मिणी माता ने पानी को ग्रहण कर लिया और इसी बात से क्रोध में आकर दुर्वासा ऋषि ने श्राप दे दिया और जिसके वजह से देवी रुक्मिणी जी को बारह साल तक श्री कृष्ण जी से अलग रहना पड़ा। और उन्होंने ये भी श्राप दिया था पूरी Dwarka में पानी की कमी होगी, इसलिए जो भी भक्तगण यहाँ पर आते हैं उनको प्रसाद के तौर पे पानी दिया जाता है। अभी हम लोग पहुँच गए हैं द्वारकाधीश मंदिर से दो किलोमीटर दूरी पर स्थित भड़केश्वर महादेव के मंदिर में। अरब सागर के तट पर प्राकृतिक रूप से बने चट्टान के ऊपर ये भड़केश्वर महादेव जी के मंदिर बना हुआ है, जो कि चंद्रमौलेश्वर महादेव जी को समर्पित है। भड़केश्वर महादेव जी के मंदिर के पास सनसेट पॉइंट बना हुआ है, जहां पर आप शाम के समय सनसेट का नज़ारा देख सकते हैं। और ऐसा माना जाता है कि भड़केश्वर महादेव जी के मंदिर के पास जो पत्थर है, उसी पत्थर से एक के ऊपर एक पत्थर रख के आप जितने ऊंचा घर बना सकते हैं, आप जिंदगी में भी उतने ही मंजिल वाला घर बना पाएंगे। इसीलिए लोग यहाँ पर आके एक के ऊपर एक पत्थर रख के इस तरह से अपने घर बनाते हैं। द्वारकाधीश मंदिर से 12 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है शिवराजपुर बीच, जिसका पानी बहुत ही साफ है और यहाँ पर आप बहुत सारे वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी भी कर सकते हैं, कैमल राइड, हॉर्स राइड, ये सब भी आप एंजॉय कर सकते हैं।
आप शाम के समय अगर यहाँ पर आते हैं तो बहुत अच्छे से एंजॉय कर पाएंगे। यहाँ पर आप शाम के समय सनसेट का नज़ारा देख सकते हैं। gomati Ghat से पाँच मिनट की दूरी पर स्थित है ये खूबसूरत सा स्वामीनारायण जी का मंदिर। तो समय मिलने पर आप यहाँ पर जरूर आइएगा क्योंकि ये मंदिर बहुत ही सुंदर है। इस वाले वीडियो में हमने Dwarka के संपूर्ण दर्शन किए हैं, तो अगले वीडियो में हम बेट Dwarka के दर्शन करेंगे। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो इसी उम्मीद के साथ आप सबसे अभी विदा ले रही हूँ। फिर मिलते हैं और एक न्यू वीडियो में। तब तक अपना खूब ख्याल रखिएगा। गुड बाय, नमस्ते, टेक केयर।